Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। आप सभी लोगों का Agriculture Adda247 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग फाउंडेशन क्लास में agriculture engineering में कुछ बहुत ही स्पेशल पढ़ने वाले हैं, जिनसे क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा आते हैं। तो ऐसा क्या है, चलिए पहले तो हम आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं। दोस्त अगर आप लोग नए हैं तो फटाफट सेशन को लाइक कर देंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। अगर आप हमारा ऐप डाउनलोड करते हैं, कौन सा, Agriculture Adda247 का जो ऐप है वो नॉर्मल आप प्ले स्टोर पे जाना और अड्डा 24/7 डालना तब भी आपको मिल जाएगा, नहीं तो कमेंट बॉक्स में लिंक पिन है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। अदरवाइज आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसा क्या मिलने वाला है ऐप में? ऐप में आपको free quizzes, subject wise quizzes, current affair, magazines, सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलती हैं। साथ में आप अपने डाउट्स को भी टीचर्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं, आप हमसे कनेक्ट भी हो सकते हैं पर्सनली, ठीक है। चलिए तो फटाफट से अपनी क्लास को स्टार्ट कर देते हैं। ये agriculture engineering की फाउंडेशन क्लास है जिसमें हम लोग छोटी-छोटी चीज़ों को करते हैं और आज का टॉपिक रहने वाला है डस्टर एंड sprayer. चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। एक हमने लास्ट क्लास में क्वेश्चन दिया था chisel plough depth up to the, तो सब बच्चों ने आंसर भी बहुत सही दिया और आंसर क्या था, 70, बिल्कुल सही है, 70 जो है बिल्कुल सही, 70 सेंटीमीटर। चलिए आज हम लोग agriculture engineering में पहले हम लोग जब शुरू किए थे तो लास्ट टर्न पे हमने टिलेज को पहले बताया, टिलेज के बाद में क्लासिफिकेशन भी बताया था, कुछ उसके ऑब्जेक्टिव बताने के बाद में सीधे आ गए थे। वुडन प्लाउ यानी इंडिजिनस प्लाउ की बात की थी, आयरन प्लाउ, इन्वर्जन प्लाउ जिसे मोल्ड बोर्ड प्लाउ बोलते थे, मिट्टी पलट प्लाउ बोलते थे, इसकी बात की गई और कुछ स्पेशल पर्पज में भी हमने बात की थी। वुडन इंडिजिनस का हमने आपको दिखाया था, साथ में फिर हमने मोल्ड बोर्ड के बारे में भी बात की थी, फिर हमने डिस्क प्लाउ की बात की थी, रिवर्सिबल प्लाउ इसके बारे में सारी चीज़ें बताई थी। फिर लास्ट में हम लोग स्पेशल प्लाउ पे आ गए थे। स्पेशल प्लाउ में हमने सबसॉइल बताया था, सबसॉइल प्लाउ, चिसल प्लाउ, इन सब की बात की थी और रिज प्लाउ के बारे में अच्छे से सारी चीज़ें पढ़ी थी। आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग sprayer और डस्टर पढ़ने वाले हैं। ये प्लांट प्रोटेक्शन है, उसी का एक पार्ट है। तो फटाफट से सेशन को क्या कर देंगे, लाइक कर देंगे। अगर अभी तक आपने लास्ट वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाके क्या करेंगे, लास्ट वाले वीडियो को देख लेंगे, उसमें हमने कुछ छोटी-छोटी सी अच्छी बातें बताई थी। फाउंडेशन है क्योंकि हम क्या करते हैं, छोटी-छोटी चीज़ों को बहुत अच्छे से डिस्कस करते हैं, तो आज भी हम लोग वही करने वाले हैं। प्लांट प्रोटेक्शन का मतलब क्या होता है, अपने प्लांट को बचाना डिजीजेस से, या फिर हो सकता है इंसेक्ट से, पेस्ट से, इन सब चीज़ों से हमको प्लांट को बचाना है। प्लांट को बचाना है तो उस पर ज़रूरी है फिर कुछ ना कुछ स्प्रे करना पड़ सकता है, फंगिसाइड हो सकता है, इंसेक्टिसाइड हो सकता है, हर्बिसाइड हो सकता है, ये सारी चीज़ें आपको स्प्रे करनी पड़ती हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, स्प्रे के फॉर्म में, लिक्विड के फॉर्म में इसे दे देते हैं और कुछ लोग इसे डस्ट के फॉर्म में अप्लाई करते हैं। इसीलिए sprayer जो होता है ये क्या करता है, स्प्रे के फॉर्म में छोटी-छोटी ड्रॉपलेट के फॉर्म में स्प्रे कर देती है आपके प्लांट के सरफेस पे। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं डस्टर की, यानी डस्ट, डस्ट मतलब धूल, धूल के फॉर्म में क्या करना है, अपने जो हमारा मटेरियल है, जो हमारा हर्बिसाइड, फंगिसाइड या फिर कोई चीज़ है, उसको हम लोग क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे फील्ड पे।
अब आपको लगेगा सर डस्टर डस्टिंग ही क्यों करते हैं? डस्टिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस है, क्योंकि कुछ चीज़ों को हो सकता है आपके प्लांट पे इस तरीके से अप्लाई करके ज़्यादा अच्छा उससे क्या कर सकते हैं, आउटपुट ले सकते हैं, इसलिए डस्टिंग भी की जाती है। चलिए हम लोग अब बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं डिजीज एंड पेस्ट जो हमारी है, incident of the crop plant are overcome by the application of poisonous chemical, इनको हम लोग अप्लाई करने वाले हैं, पहली बात। फिर इसके बाद में हम लोग बताने वाले हैं As the technology advances, newer crop varieties are introduced, new insect and new pest and the diseases are also growing up. बहुत सारी आ गई हैं। अब उनको कंट्रोल करने के लिए आप क्या करेंगे? बिल्कुल आप हेल्प ले सकते हैं जिस चीज़ का, उसे हम लोग बात करेंगे sprayer और डस्टर की। Many chemicals are used to plant production can not be handled by human operation. Direct human नहीं ऑपरेट कर सकता। अगर ह्यूमन डालने चाहेगा हर्बिसाइड और फंगिसाइड तो क्या करेगा? बाल्टी में अपना घोल बनाएगा, इसके बाद कैसे छिड़केगा? ऐसे ऐसे करके नहीं ना, यानी कि उसको क्या करना है, उसको ड्रॉपलेट के फॉर्म में उसकी इफिशियंसी को बढ़ा के क्या करना है, डालना है। इसीलिए हम लोग sprayer और डस्टर का सहारा लेते हैं। We also need the application these particles. This necessitates बताता है कि आपको सुटेबल मशीन्स क्या है ज़रूरत होती है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं सबसे पहले sprayer की। Sprayer एक ऐसा, ऐसा क्या atomizes to spray the fluid, fluid को क्या करेगा, स्प्रे कर देगा, यानी पूरी सरफेस पे डाल देगा, ठीक है ना। सरफेस पे डालने के बाद में उसको लिटिल फोर्स से क्या करेगा, डिस्ट्रीब्यूट कर देगा प्रॉपरली पूरी प्लांट के सरफेस पे। एक ये चीज हो जाती है। It also regulate the amount of pesticide, avoid the excessive application. अगर आप <laughs> कोई ह्यूमन हैंड एप्लीकेशन करता है तो तुम भी जानते हो उससे बहुत ज़्यादा लॉस होने वाला है उसे, तो लॉस को बचाने के लिए भी क्या करेगा, तब भी वो मशीन्स का जो है सहारा लेगा। बिल्कुल अगर आप ऐसे करते हो तो बिल्कुल बहुत सारा हार्मफुल हो सकता है। Mechanical application that use distributing the dust formulation, अगर आप डालना चाहते हैं पेस्टिसाइड का तो हम लोग किसका यूज़ करेंगे, हम लोग डस्टर का यूज़ करने वाले हैं। चलिए अब हम बताते हैं आपको sprayer. Sprayer एक ऐसी मशीन जो लिक्विड केमिकल को क्या करेगा, किसी लिक्विड केमिकल जिससे हम लोग पेस्ट या डिजीज को कंट्रोल करने वाले, उसको क्या करेगा, उसको ड्रॉपलेट के फॉर्म में फैलाने का काम करेगा। मेनली अगर हम लोग बात करते हैं कि हम लोग देखते हैं ये हमारा sprayer है, तो sprayer के बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। जैसे एक उसका पंप होता है, बिल्कुल पंप के साथ साथ में उसमें केमिकल टैंक होता है, एजिगेटर होता है, एयर चैम्बर होता है, है ना। एयर चैम्बर के साथ साथ में फिर प्रेशर गैस हो गया, प्रेशर रेगुलेटर हो गया, वॉल्व हो गया, स्ट्रेनर हो गया, सक्शन लाइन हो गया, डिलीवरी लाइन और नोजल। सर ये आपने बता तो दिया, देखने में कैसे समझ में आएगा? बिल्कुल दोस्त आपको देख के भी समझना है, लेकिन क्वेश्चन डायरेक्ट फॉर्मेट करके आता है, बताओ इसमें से कौन सा हमारा पार्ट है जो हमारे sprayer का है, ठीक है ना। तो इस तरीके से याद रखना होता है। जैसे मोल्ड बोल्ड कभी कभी पूछ देता है सर ये किसका पार्ट है, शेयर किसका पार्ट है, है ना, शिन किसका पार्ट है, तो ये सब पूछता है, मतलब आपको ये पता होना चाहिए इसका ये पार्ट है, पहले तो प्राइमरली ये है। इसके बाद इनके फंक्शंस पता होने चाहिए, जैसे वाल्व क्या करेगा, लीकेज रोकने का काम करेगा, टंकी क्या करेगी, वॉल्यूम है जो अपने अंदर रखने का काम करेगी, प्रेशर गैस, गैस क्या करेगा, प्रेशर जनरेट करने का काम करेगा, ठीक है। आपके कनेक्टिंग ये रॉड होती है, रॉड क्या करती है दोस्त, ये आपका जो है फाइनली जो आप डालते हो उस जगह आपका रेगुलेट करेगी। ये आपका क्या करता है, ये हमारा जो होता है सक्शन लाइन हो गई। सक्शन लाइन के बाद में प्रेशर रेगुलेटर, जिससे हम लोग प्रेशर को क्या करेंगे, रेगुलेट करके आप डालने का काम करेंगे। ये क्या होता है, नोजल होता है, ठीक है। ये हमारा हैंडल होता है। हैंडल क्या करता है दोस्त, ये हमारा जो है हाँ एजिगेटर, जिसको हम चला के क्या करेंगे, ऐसे लोगों ने देखा भी होगा, गाँव में चलाया भी होगा, आपने भी चलाया हो कभी, तो चला के क्या करते हैं दोस्त, इससे हम लोग प्रेशर जनरेट करते हैं। सर आज तो आजकल चलती नहीं है। हाँ बिल्कुल, आजकल ये बहुत कम चलने लगी क्योंकि प्रेशर की जगह अब पावर वाले आने लगी हैं। पावर का मतलब है उनके साथ साथ में एक छोटा सा इंजन भी रखा हुआ और वो इंजन पावर जनरेट करेगा और प्रेशर भी दे देगा। आपको हैंड से जनरेट करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके से जो ऑपरेटेड होते हैं वो हैंड जो होते हैं वो पावर ऑपरेटेड होते हैं। नॉर्मल आप जो ये देखते हैं ये हैंड ऑपरेटेड है, ठीक है। ये सारे इसके जो है पार्ट हैं। नोजल बहुत पूछता है, नोजल जो है आपका क्या करेगा, साइज को कम ज़्यादा यानी स्प्रे का वॉल्यूम जो करना है आपको, वो जो आप डालने वाले हो एरिया को कितनी छोटी ड्रॉपलेट करने वाले हो, ज़्यादा करने वाले हो, ये हमारा क्या करता है, ये हमारा नोजल डिसाइड करता है। ये हमारा सेम सेम जैसा हमने बताया वैसे ही हमारा क्या हिंदी में लिखित है। चलिए, कुछ बच्चों को लगता है सर इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, सर पीडीएफ कभी दे दीजिए किसी चीज़ की, तो बिल्कुल इसकी पीडीएफ भी हम दे देते हैं। कभी कभी कुछ चीज़ों की पीडीएफ हम अपने जो ऐप है हमारा, पहले डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ से ऐप को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। ऐप को डाउनलोड करने के बाद आप जो चीज़ों का मज़ा लेना चाहो वो तो ले ही सकते हो, साथ साथ में आप चाहो तो ले सकते हो हमारी पीडीएफ को भी। कम्युनिटी पे जाना, कम्युनिटी पे जाके कम्युनिटी पे जाके फिर क्या करना है, फॉलो कर लेना है। किसको, हमको फॉलो कर लेना है। फॉलो करके आप क्या कर सकते हो, आप हमारे पीडीएफ को भी ले सकते हो। बहुत सारी पीडीएफ्स होती हैं जो चीज़ें जैसे एग्जाम्स की या मैराथन करवाई तो उसकी पीडीएफ हम लोग वहाँ डाल देते हैं ताकि बच्चों को ये सब चीज़ें मिल जाएँ, ठीक है ना। तो आपको पीडीएफ भी मिल सकती हैं, तो आप क्या करेंगे वहाँ जाके ले सकते हैं, ठीक है। जल्दी से अभी के अभी पहले ऐप को डाउनलोड कर लेंगे। टाइप ऑफ sprayer की बात करते हैं। सर टाइप भी इसके होते हैं, बिल्कुल। इसको वॉल्यूम के बेसिस पे तीन तरीके का बांटा गया है। कितने तरीके का? तीन तरीके का। सबसे पहले आता है जिसको हम लोग बोलते हैं हाई वॉल्यूम। वॉल्यूम के बेसिस पे सबसे पहला हाई वॉल्यूम। हाई वॉल्यूम का मतलब समझते हैं ना, बिल्कुल, जिससे बहुत ज़्यादा लॉस होने वाला है ये कह सकते हो, या फिर जिसमें पानी बहुत ज़्यादा लगता है वो हमारा क्या हो जाता है, जो हमारा हाई वॉल्यूम हो जाता है। जैसे आप फुट sprayer को देखते होगे, देखा होगा दूर से क्या करते हैं, पेड़ों पे डालने के लिए जिस sprayer का यूज़ करते हैं उसे फुट sprayer बोलते हैं, ठीक है ना, रॉकर sprayer बोलते हैं। तुमने देखा होगा उसमें क्या करते हैं, उसमें पानी बहुत ज़्यादा लगता है। अगर ज़्यादा लगता है यानी वो कैसा है, यानी कि वो हाई वॉल्यूम है, ठीक है ना। इसका दूसरे तरीके का आता है लो वॉल्यूम। लो वॉल्यूम जिसमें 5 से 400 के बीच लीटर पानी लगेगा एक हेक्टेयर में, वो हमारा हो जाता है लो। एक अल्ट्रा लो, और अल्ट्रा का मतलब यानी बहुत कम पानी लगने वाला है, इसको हम लोग अल्ट्रा लो वॉल्यूम बोलते हैं। और अल्ट्रा लो में दोस्त कितना लगता है, 5 लीटर से भी कम। तो याद रखेंगे अल्ट्रा लो 5 लीटर से कम, और हमारा लो वॉल्यूम यानी 5 से 400, और 400 से ज़्यादा कहे तो मतलब हाई वॉल्यूम। आपसे बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, IBPS AFO में भी आ चुका है, इसके साथ साथ में स्टेट एग्जाम जो हमारा MSc के एंट्रेंस है उसमें भी आ चुका है, और एक कॉमन क्वेश्चन है जो हर बार पूछा जाता है, तो इसको याद कर लेंगे, एकदम दिमाग में छाप लेंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं अल्ट्रा लो वॉल्यूम की।
सर ये अल्ट्रा लो वॉल्यूम कुछ समझ नहीं आता। देखो अल्ट्रा लो वॉल्यूम ये ऐसा ऑपरेशन है ना, इसमें बहुत कम जो है एकदम ये समझिए एकदम धुआं जैसा पानी हो जाता है, मतलब जो लिक्विड निकलेगा, और आप एक पाँच लीटर मतलब जो है उससे ही आप एक हेक्टेयर खेत में क्या कर सकते हैं, आराम से स्प्रे कर सकते हैं। एकदम क्या करेगा, धुआं जैसा निकलता ना, इसकी कैपेसिटी भी होती है बहुत कम, और एकदम से क्या करेगा, बिल्कुल धुआं जैसा निकलेगा, पानी पूरे में फैल जाता है। ये अल्ट्रा लो वॉल्यूम sprayer हमने एक बार दिखाने का प्रयास किया। नैपसेक जिसे हम लोग हैंड ऑपरेटेड बोलते हो, हैंड ऑपरेटेड होता है, इससे कुछ कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, हम लोग उनकी बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए पहले बताते हैं, operators carry the sprayer on his back, पीछे बिल्कुल टांग लेगा, and hence the name is known as, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, नैपसेक। क्या बोलते हैं, नैपसेक sprayer बोलते हैं। It has flat and bean shape tank, इसमें फ्लैट हो सकता है या फिर बीन शेप का टैंक होता है जो 10 से 15 लीटर का कैपेसिटी नॉर्मल होती है। अगर इंडिया की बात करूँ तो इंडिया में 15 लीटर नॉर्मल है, 15 से 16 लीटर लगभग में होती है, लेकिन कभी-कभी तुम्हें 15 से 20 भी दिख जाएगी। लेकिन हमेशा याद रखना रिटेन में हमारी कितनी है, 10 से 15, और मोस्टली इंडिया में 15 या 15 या 16 की मानी जाती है, ठीक है। चलिए इसमें कंफ्यूज मत होना। The pressure develop by these sprayer, जो प्रेशर डेवलप होता है वो याद रखना है कि 3 से 12 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर जो है इसमें क्या होता है, प्रेशर जनरेट होता है, ठीक है, ये याद रखेंगे। अच्छा, दो आउटपुट, आउटपुट जो है इसमें लगभग 70 से 90 लीटर प्रति घंटा हम लोग क्या कर सकते हैं, एक नोजल से डाल सकते हैं, ये sprayer होता है। और कवरेज एरिया इसका कितना है, 2.5 हेक्टेयर पर डे, कितना है, 2.5 हेक्टेयर पर डे, ठीक है, याद रहेगा। चलिए यही सेम सेम हमने हिंदी में भी लिखा है। रॉकर sprayer जिसे बोलते हो, mainly use for the spraying the fruit trees. Fruit trees जैसे आम के पेड़ पे आप हार्मोन्स का एप्लीकेशन करना चाहते हो, कैसे करोगे? <laughs> बिल्कुल अब हाँ, आम के पेड़ पे हर्बिसाइड तो डालने जाओगे नहीं, बिल्कुल नहीं डालने जाओगे। और फंगिसाइड का उपयोग कर सकते हो, हार्मोन्स का स्प्रे कर सकते हो। इसके लिए आपको कौन सा sprayer चाहिए? बिल्कुल आपको रॉकर स्प्रे चाहिए। नाम नहीं लग रहा, रॉकर। एक रॉकर बी भी थी, है ना, याद है ना, कौन सी थी? <laughs> याद है ना, बिल्कुल याद होगा। रॉक भी बिल्कुल वैसे ही है रॉकर, यानी कि दोस्त ये रॉक है, मतलब कि थोड़ा सा इसमें ज़्यादा लगने वाला है, और ज़्यादा क्या लगेगा, पानी लगने वाला है, यानी कि इसका वॉल्यूम भी हाई होता है, ठीक है। फ्लावर गार्डन्स में, अरेका ट्रीज में, फ्लावर गार्डन्स में इसको बहुत कॉमनली यूज़ किया जाता है। Pump buildup a pressure up to the, ये भी लगभग 14 से 18 जो है, 14 से 18 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर, इसका भी याद रखेंगे, ठीक है ना। और अगर इसकी भी बात करो तो इसमें भी पानी आउटपुट जो होता है लगभग वाटर का, वो भी कितना होता है, 70 से 90 लीटर प्रति घंटा ही होता है एक नोजल से। और इसमें भी जो इसकी कैपेसिटी है 1.5 हेक्टेयर प्रतिदिन, कितनी है, 1.5 हेक्टेयर प्रतिदिन, इसे याद रखेंगे। ये आजकल ना एक ट्रेंड चला है क्वेश्चंस को पूछने का, उसमें आजकल क्या पूछ लेता है, इसकी कैपेसिटी बताओ, इसका वो एफिशिएंसी बताओ कितनी है, ठीक है ना, तो ये याद रखेंगे, ठीक है।
अब हम लोग बात करते हैं इसके बाद में, ये हमारा रॉकर sprayer है। इसमें क्या करेंगे दोस्त, ये जो हैंड पंप है देख रहा है ना, हैंड, ये इसी से क्या करेंगे, यहीं से ऐसे ऐसे चलाएंगे हैंड पंप जैसे, और क्या करेगा ये आगे पीछे जाता है, इससे प्रेशर जनरेट होता है। और एक नली को हम लोग अपने बकेट में डाल लेते हैं जिसमें हम लोग अपना घोल रखते हैं। घोल रखने के बाद में सेकेंड वाली जो इससे प्रेशर जनरेट करके सीधे क्या करेंगे, डालने का काम करेंगे अपने प्लांट पर, ठीक है ना। जैसे आप देख सकते हैं ये मैन कर रहा है, बिल्कुल इसे पैर वाला है, ये ये वाला पैर से है, और पैर से क्या करेगा, इधर से दबाता रहेगा, प्रेशर जनरेट करेगा। अपनी बकेट में एक डाल दिया और सेकेंड नली लेके अंकल जी क्या करेंगे, खड़े हैं वो डाल रहे हैं क्या है इसमें प्लांट पे, ठीक है ना। देख लिए, चलिए ठीक है। अब याद रखेंगे एक होता है knapsack motorised mist blower cum duster, यानी सर ये कम का मतलब ये कंबाइंड है, इसमें ब्लोवर और डस्टर दोनों है। ये हमारा कैसा होता है, ये भी लगभग जो है डेढ़ से लगभग एक दशमलव दो से तीन एचपी का जो हाई स्पीड पेट्रोल इंजन है दोस्त, इसके साथ में सेट है, ठीक है ना, इसलिए इसको बोलते हैं। सर एक और देखना है पावर sprayer. ये पावर sprayer कैसा होता है, ये पावर से चलने वाला है, मतलब इसमें इंजन क्या है लगा हुआ है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, पावर sprayer बोलते हैं। ये हमारा नॉर्मल पावर sprayer है, इसमें नीचे इंजन लगा हुआ। पूछता है कितने एचपी का इंजन लगाया जाता है, मेनली अगर पूछा जाए तो इलेक्ट्रिक मोटर या फिर हमारा तीन एचपी का इंजन लगा होता है। कितना होता है, तीन एचपी का। भूलेंगे, भूलना नहीं है दोस्त, यही क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जैक्ट। कितना चाहिए, तीन एचपी, ठीक है ना। It can be powered by तीन एचपी इंजन इलेक्ट्रिक मोटर, ठीक है। चलिए सेम सेम आपका ये भी लिखा हुआ है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ये जो आदमी डाल रहा है, है ना अंकल जी, ये क्या कर रहे हैं, मतलब पावर sprayer लिए हैं, और पावर sprayer का मतलब है इसमें पावर जनरेट हो रहा है, कितना, तीन एचपी। तीन एचपी के बाद में वो क्या कर रहे हैं, स्प्रे करते जा रहे हैं, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग डस्टर की बात करते हैं। डस्टर जो डस्ट के फॉर्मुलेशन को करने वाला है, डस्ट को डालने वाला है, उसे क्या बोलेंगे, उसको हम लोग दोस्त बोलते हैं डस्टर, ठीक है ना। अच्छा, डस्टर में बहुत सारे प्रकार होते हैं नॉर्मली, ठीक है, लेकिन हम लोग डस्टर को मेनली यूज़ क्यों करते हैं। डस्टर को हम लोग पहले, अच्छा तुमने देखा होगा कभी कभी लोग जो फंगिसाइड है या फिर अपना कुछ भी डालते हैं, मतलब हर्बिसाइड को डालने के लिए, तुम देखो पाउडर फॉर्म जो होता है उसको राख में मिला के डालते थे, देखा है ना, राख में। राख में क्यों? क्योंकि दोस्त वो ना एकदम हल्की होती है और हल्की होने के साथ उड़ने का काम बहुत अच्छी करती है। उड़ेगा यानी कि दूर तक जाएगा, और दूर तक जाना ही यानी कि इफिशियंसी को बढ़ाना होता है। तो हमारा डस्टिंग कर देंगे। अगर हम लोग एक चीज़ देखते हैं, जैसे डस्टिंग करने का तरीका दे बताते हैं, आपने पाउडर का डिब्बा देखा होगा, <laughs> बिल्कुल घर में जो लगाते हैं, है ना, ठीक है। उसको क्या करें आप, एकदम जब उसे खोल दें, ठीक है, उसमें अंदर एयर भी होगी, बिल्कुल पाउडर नीचे होगा, क्या करो एकदम से दाब के देखो, फिर फिर एकदम से दोस्त एकदम धुआं ही धुआं लगेगा, पाउडर था, हाँ, और ये क्या हुई, डस्टिंग हो गई दोस्त। ये क्या थी, डस्टिंग। इसी प्रकार से डस्टिंग हमारे खेत में भी होती है। कैसे होती है, खेत में भी होती है, और बस यही काम है। ऐसे ही आप लेते हो बढ़िया से, जब होली होती है, होली में अबीर डालने का काम करते हैं, अबीर को हाथ पे लिया, हाथ पे लेने के बाद बढ़िया से मारते हैं एकदम से, फिर इसके बाद बढ़िया से होली होली लग रही होती है, हाँ करके देखना कभी। <laughs> ठीक है दोस्त, फिर वो क्या था, वो हमारा डस्टिंग ही थी। क्या थी वो? डस्टिंग थी। तुम अब हर बार क्या करोगे, रख के हाथ पे हवा तो डालोगे नहीं, क्योंकि वो तो केमिकल है और दूसरा पॉइजनस है, तो डालोगे पता हुआ थोड़ा आपके अंदर चला गया तो दिक्कत हो जाएगी। दिक्कत से बचना है और हमको इसके बाद स्प्रेइंग करनी है। अच्छा, इसमें थोड़े थोड़े प्रिकॉशंस भी लिए जाते हैं। नंबर एक तो ये कि अपना घोल बनाना जो आप बना रहे हो वो बहुत अच्छा बनना चाहिए। दूसरा, बच्चों की पहुंच से दूर होना चाहिए, चाहिए है ना। और तीसरा ये कि दोस्त इसको ना जब बना रहे हो तुम तो आप अपने हाथ को कवर्ड रखो, हाथ को कवर्ड रखो मतलब आपके जो नेल्स वगैरह हैं इन पे कभी ये जो केमिकल वगैरह ना लगे, ठीक है। अपनी नोज़ जब आप छिड़क रहे हो, मतलब आप जब स्प्रे करने गए हो तब भी आप क्या करो, अपनी नोज़ पे मास्क वगैरह यूज़ कर सकते हो। और बॉडी पार्ट्स को इसके केमिकल के डायरेक्ट टच से बचाना होता है। शूज़ पहन के, यानी कि अपनी बॉडी पे जब हम लोग कर रहे होते हैं, नीचे ऐसे ऐसे करते जा रहे हैं तो हमारे ऊपर भी आएगा ना, तो उससे भी बचना है। इन सब चीज़ों से क्या है, बच के रहना है। जब आप डस्टिंग या कुछ कर रहे हो, मतलब आप स्प्रेइंग कर रहे हो, तो आपने हाथ उसमें यूज़ किया तो उस हाथ को कहीं और न लगाओ। जैसे ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर पे आप आए और हाथ रख के खड़े हो गए, और बताओ भाई, तो और बताओ भाई, आप तो करके चले जाओगे, दूसरा आएगा वो हाथ रख सकता है और वो रख लेगा तो उसके हाथ में केमिकल लग जाएगा और पता नहीं वो उसी हाथ से क्या करेगा, तंबाकू खाने लगेगा तो, तो बेटा फिर दिक्कत हो सकती है। इन सब चीज़ों से बचना होता है क्योंकि पॉइजनस केमिकल हैं। तो ये सब हो गया, आप उस टाइम कुछ चीज़ें छुएंगे नहीं। इसके बाद अगर कोई अगर दिक्कत आती है तो आप तुरंत क्या करेंगे, मेडिकल ट्रीटमेंट लेंगे, जरूर लेना है इसमें, ठीक है, और कोई चांसेस नहीं होते। तो पॉइजनस मटेरियल है, इनको सबसे इन सब चीज़ों से बहुत ख्याल रखना होता है। तो ये दोस्त इनके कुछ प्रिकॉशंस होते हैं जो आपको लेने होते हैं, और आप जनरली जानते भी हैं, कोरोना काल से निकल चुके हैं तो आपको पता है कौन कौन से छोटे छोटे से प्रिकॉशंस हैं जो आपको लेने चाहिए, ठीक है। दोस्त आप लोग पता है कमेंट नहीं करते हो, जैसे आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, बढ़िया आप पढ़ रहे हो, तो बाद में जैसे वीडियो देख ली, इसके बाद में ख़त्म होने के बाद में एक कमेंट छोटा सा डाल दिया करो, मज़ा आया सर, बढ़िया था सर, जैसा था कुछ, तो कम से कम हमें अप्रिशिएट किया करो। करते ही नहीं हो, प्यार करते हो ना, थोड़ा सा प्यार जता दिया करो यार, है ना। चलो ये डस्टिंग हो गई। डस्टिंग में सबसे पहले डस्टर मशीन देख रहे हो आप, ये सर कैसे, अरे इसमें पाउडर भर दिया जाएगा। और ये तुमने एक लोहार के पास में एक मशीन देखी होगी <laughs> बिल्कुल, जब वो सान रखते हैं ना, ऐसे ऐसे चलाते रहते हैं, चलाने के बाद में कोयला रखा होता है उसके ऊपर बहुत बढ़िया से क्या आग बन रही होती है, और उसी के नीचे बीच में वो दाब देता है अपना खुरपी को, या फिर जो भी आप चीज़ें जिसमें सान रखाने के हो, देखा होगा ऐसा। वो था क्या दोस्त, वो ऐसे ही कुछ टाइप होता है ये भी, मतलब कुछ नहीं, डस्टिंग करने वाला मटेरियल यहाँ तक आएगा और यहाँ पे ये इंजन ना इतनी तेज़ हवा देगा इसको, फिर वो एकदम धुआं धुआं हो जाएगा, उड़ रहा होगा, और यहाँ से क्या करोगे आप डालते जाओगे। ये हमारा डस्टर मशीन होती है जो केमिकल्स को डस्ट फॉर्म में अप्लाई करती है। ये एक देख रहे हो, ये प्लंजर टाइप बोलते हैं। ये क्या है, बिल्कुल समझ लीजिए आप जैसे पिचकारी यूज़ करते हैं ना होली में, कुछ ऐसी है। इसमें पाउडर भर दिए, ठीक है, भरने के बाद में बस बम करना है। बम कैसे करना है, पीछे से आपको क्या करना है, इसको दबा देना है। किसके दबा के दोस्त क्या करना है, फिर इसके बाद में ऑटोमेटिक केमिकल जो निकलेगा वो प्रेशर से निकलेगा, और वो जो केमिकल है दोस्त क्या करेगा, धुआं धुआं कर देगा, एकदम से फैला फैला रहेगा। ऐसा इसके माध्यम से कर लेते हैं। अच्छा, इसमें जो केमिकल यूज़ करते हैं जो पाउडर फॉर्म में, वो बहुत महीन होना चाहिए, मतलब वो ना बहुत एकदम पिसा हुआ बहुत अच्छा होना चाहिए बिल्कुल, इसलिए याद रखते हैं उसी को डस्ट फॉर्म में हम लोग यूज़ करते हैं। ये डस्टिंग एक आप मशीन देख रहे होगे, पावर डस्टर तो आपको दिखाया था। पावर डस्टर कौन से थे, जो पावर द्वारा चल रहे थे, पावर डस्टिंग हो गई। एक हाथ से भी चलने वाली डस्टिंग होती है, प्लंजर टाइप भी बोलते हैं, बहुत सारे तरीके के होते हैं। चलिए उनकी बात तो हम लोग अलग स्पेशल किसी में करेंगे, लेकिन हाँ अभी आपको दिखाते हैं। अब जो डस्टिंग होने लगी है वो डस्टिंग या स्प्रेइंग जो है हमारी ड्रोन के माध्यम से बहुत अच्छी हो रही है। ड्रोन्स में क्या करते हैं दोस्त, ये पीछे तो दिख रहा है ना, ये आएगा और फुर्र से निकल जाएगा और डस्टिंग या स्प्रेइंग को बहुत लार्ज एरिया में करता जाएगा, ठीक है ना, एक साथ बड़े एरिया में। अपने यहाँ इंडिया में तो कॉमन है नहीं, क्योंकि हमारे यहाँ खेती जो लैंड होल्डिंग है एवरेज वो बहुत कम है, तो ऐसे में कौन कराएगा इससे, <laughs> इसका किराया देना बहुत हो जाएगा, इसलिए ऐसे हम लोग नहीं कराते हैं। हाँ ड्रोन से जो कराई जा सकती है, अच्छा खासा लैंड एरिया है तो ड्रोन से कराते हैं लोग, ठीक है। ड्रोन में क्या करते हैं, वही सेम सेम पाउडर फॉर्म में कर दिया, मशीन बांध दी, मशीन इसके बाद क्या करती है, डस्टिंग करती हुई चली जाएगी। अच्छा, स्प्रेइंग को मेनली जब हम देखते हैं इस फॉर्मेट में, ये देख रहे हो ना, लार्ज एरिया में, तो आप क्या करेगा, स्प्रेइंग या डस्टिंग करते हुए निकल जाएंगे, हवा निकल जाएगी, बगल में सारी चीज़ें क्या फैल जाएंगी। दोस्त इस तरीके से भी हम लोग क्या करते हैं, डस्टिंग कर लेते हैं, ठीक है। ये कॉमन चीज़ें हैं आप जो देखते हो डस्टिंग की, ठीक है। इस तरीके से और इलोबरेट तरीके से आपको और अच्छा पढ़ना है, आपको लगता है कि हम इन सब चीज़ों के बारे में बहुत डिटेल नॉलेज चाहते हैं, आप फाउंडेशन क्लास में जुड़ सकते हो मेरी। सर कैसे जुड़ना है, क्या करना है, चलो अभी मैं बताता हूँ, और ध्यान से सुनना, छोड़ नहीं देना है, ठीक है ना। चलिए बताते हैं अभी दोस्त। आज का क्वेश्चन ये है, हाई वॉल्यूम sprayer में होता है कितना हमारा ए, बी, सी और डी। दोस्त ये चार हमारे ऑप्शन है और चार ऑप्शन आपको चूज करके आंसर फटाफट कमेंट बॉक्स में डाल देना है, क्या अच्छा हो सकता है। आप लोगों के लिए एक बढ़िया चीज़ बताएं दोस्त, आप लोगों के लिए मेंस का स्पेशल बैच चल रहा है, मात्र मेंस का। सर वो कैसा है? मेंस का मतलब होता है जिसमें सिर्फ हम लोग किससे डील करने वाले हैं, मेंस के सब्जेक्ट जो हमारे एग्रीकल्चर है उनको डील कर रहे हैं। और एग्रीकल्चर को डील करने के लिए अपनी टीम है बहुत अच्छी है, जिसमें अलाइड साइंस को agriculture engineering हो जाए, या फिर हमारा फॉरेस्ट्री हो, या फिशरीज हो, या क्रॉप फिजियोलॉजी हो, या मेटीरियोलॉजी हो, साथ साथ में एपीकल्चर, सेरीकल्चर, लैकल्चर, ये सब चीज़ें दोस्त हम देने वाले हैं। और आपको बिल्कुल बेसिक से फाउंडेशन से पढ़ा के with figure and with doubt and description सारी चीज़ें क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। ये बैच में अगर आप एनरोल होना चाहते हो, इस बैच में आप एनरोल होना चाहते हो तो दोस्त आपको क्या करना है, पहले ये डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। ये फाउंडेशन मेंस की बैच में अगर आप आना चाहते हो तो इसमें मात्र मात्र आपको 2180, जब आपके 80% ऑफ होता है, तो आपको मिल जाता है। और इसमें आपको कूपन कोड लगाना होता है Y seven eight three A. क्या लगाना होता है? Y seven eight three A. अगर आप देख रहे हो, अगर देख लेते हैं Y seven eight three A activated है, यानी ए का मतलब होता है स्पेशल ऑफर होता है दोस्त, ठीक है ना। जब ये एक्टिवेटेड होता है आपको एट्टी परसेंट ऑफ मिलता है। और दोस्त इसमें ना आपको फाउंडेशन से सारी क्लासेस मिलने वाली विद रिवीजन टेस्ट, इसमें आपको जो टेस्ट है ना वो भी मिलने वाले हैं। डबल वैलिडिटी ऑन होती है, यानी बारह नहीं फिर चौबीस महीने के लिए भी ऑन होता है, ठीक है ना। और एक बात इसमें आपको एस एग्रीकल्चर, जो हमारी एग्रीकल्चर की अपनी बुक है, वो आपको क्या है दोस्त, ई बुक फॉर्म में पूरी मिलती है। टेस्ट भी मिल रहे हैं, ई बुक भी मिल रही है। अब देरी किस बात के, फटाफट से इनरोल कर लेना Y seven eight three A code के साथ में, ठीक है। चलिए और कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें बता देते हैं आपको। अगर यूट्यूब शेड्यूल की बात कर रहे हो तो करंट अफेयर की क्लास सबसे पहले होती है जिसमें संदीप सर आते हैं। फिर इसका जनरल एग्रीकल्चर ही संदीप सर भी वो भी लेते हैं साढ़े दस बजे। फिर इसका सब्जेक्ट वाइज एक क्लास आपको ग्यारह बजे मिलती है और साढ़े ग्यारह बजे आपको मिलती है नाबार्ड की क्लास। इसके बाद में आपको एक और क्लास मिलती है जो I B P S A F O की, और इसके साथ साथ में दोस्त R R B S O के लिए बहुत ज़रूरी क्लास है। सारे सब्जेक्ट इसमें भी चलते हैं। ये आपकी होती है बारह बजे और साढ़े बारह बजे इसके बाद FSSAI की क्लास, और इसके बाद में एक और क्लास जिसको हम लोग बोलते हैं स्टेट, जो हमारा एफ एस ओ एग्जाम है, जैसे झारखंड झारखंड के एक वैकेंसी चल रही है R P S C F S O, उसकी जो आपकी प्रैक्टिस है वो भी आपको मिलती है। तो दोस्त उसमें जाके आप क्या कर सकते हैं, आप प्रैक्टिस अच्छे से कर सकते हैं। अगर आप इनरोल करना चाहते हैं तो इनरोल भी कर सकते हैं। Y seven eight three A code लगा दीजिएगा और इनरोल करके अंदर आ जाइएगा। फिर आराम से आपको क्या फाउंडेशन से सारी क्लासेस मिलने वाली हैं, ठीक है। एक शेड्यूल आपको और अच्छा सा दिखाते हैं। ये किसका है? अगर आप ये सिर्फ मेंस का बैच चाहते हैं तो आप यहाँ पर जाना दोस्त, कॉइन्स को यूज़ करना मत भूलना। कॉइन्स कैसे यूज़ करते हैं? कॉइन्स जैसे आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी है वहाँ से जब ऐप डाउनलोड करते हो तो आपको कुछ कॉइन्स मिलते हैं। जब आप परचेस करते हो, जब आप कोड भी लगा देते हो, इसके बाद भी आपको स्पेशल डिस्काउंट देने के लिए कॉइन्स हैं। कॉइन्स को लगा दीजिए और डिस्काउंट पा लीजिए, ठीक है ना। तुरंत तुरंत two one eight five Y seven eight three A code, ठीक है ना। चलिए अब हम एक बात और बढ़िया, अगर आप चाहते हैं किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करना, जो हमारी अपकमिंग एग्जाम वैकेंसीज हमारी 2023 में है, तो Y seven eight three A code लगाना और आप महापैक में इनरोल कर लेना। और महापैक ऐसा पैक है जिसमें आपको सारी की सारी जितनी भी एग्जाम्स हैं उन सब का दोस्त क्या है, सारे एग्जाम्स की आपको प्रिपरेशन कराई जाती है, चाहे I B P S F O हो, चाहे नाबार्ड हो, चाहे एम पी आर यू हो, चाहे U P triple S C हो, चाहे स्टेट का कोई एग्जाम हो। ये जो आपका बैच है ये डबल वैलिडिटी पे दो साल के लिए भी होता है, साथ में एट्टी परसेंट ऑफ यानी कि अस्सी परसेंट ऑफ पे आपको मात्र छः हज़ार रुपये में, छः हज़ार रुपये में दो साल सारे एग्जाम्स आपके। तो दोस्त इसमें भी इनरोल कर सकते हैं Y seven eight three A code के साथ में।
Agriculture MahaPack में ये जो आपको चेहरे हैं ना बराबर दिखते रहेंगे, ठीक है ना, और हम तो मुस्कुराते हुए आपके सामने बराबर आते रहेंगे। और हर एक जगह आपको क्या है दोस्त, ये समझ लीजिए फाउंडेशन से क्लास करते हो तो आपको ये मज़ा आना, आप जो अभी देख रहे हो इससे दस गुना आएगा, दस गुना, क्योंकि एक छोटी सी चीज़ को भी बहुत अच्छे से समझाने का काम करेंगे, ठीक है। इसमें I B P S, A F O, F S S I, state F S O, NABARD, F C I, M P R U, या फिर हमारा इफको, आई सी आर, कृभको, state M S C, U P triple S C, A G T A, U P CATET, या फिर O P S C A O, ठीक है ना, H P S C A D O, Punjab A D O जैसे सारे एग्जाम्स कवर होते हैं, ठीक है। किसी में भी आप पढ़ रहे हो आपके लिए बेहतर है। Y seven eight three A code लगाना नहीं भूलेंगे, अपने साथ में इनरोल कर लेंगे। क्रॉप फिजियोलॉजी, फॉरेस्ट्री, ये सब्जेक्ट जो है ये हम डील करते हैं। अलाइड साइंस को बहुत अच्छे से पढ़ाने की गारंटी, समझाने की गारंटी हमारी। तो दोस्त इसमें अगर आप चाहते हो तो आप एक मंथन टू पॉइंट जीरो के नाम से बैच आया है, दस से ग्यारह बजे है, अभी सर्च करना। इसमें आपको ये सारे सब्जेक्ट जो हैं मशरूम कल्टिवेशन तक नौ नौ सब्जेक्ट आपको बिल्कुल बेसिक से पढ़ाए जाएंगे। ये कितने का, ये भी बहुत कम का है, नियर अबाउट सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड टेन का है। आपको जाके एक बार क्या करना है, चेक कर लेना है। Y seven eight three A code के साथ में इनरोल कर लेना है, ठीक है। दस से ग्यारह बजे रहने वाली क्लास है। चलिए फिर अपनी क्लास आज यहीं तक। धन्यवाद, Radhe Radhe, thank you, love you to all. अपना ख्याल रखेंगे, फिर मिलते हैं नए फाउंडेशन क्लास के साथ में, नई एनर्जी के साथ में। चार बजे अपनी मंथन क्लास होती है, उसमें ज़रूर आते रहिएगा। उसमें हम लोग बहुत अच्छी अच्छी छोटी छोटी चीज़ों को बहुत अच्छे से समझाने का काम करते हैं, ठीक है। चलिए अपना ख्याल रखिए, फिर मिलते हैं। राधे राधे।